तो कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूँ कि आप सब लोग एकदम अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, ठीक है? तो आज के हम आज का सेशन किसके लिए कर रहे हैं? Graphical representation of linear equations in two variables, इसका पार्ट टू है। पार्ट वन ना देखा हो तो देख लीजिए, क्योंकि वहाँ पे मैंने थोड़ा सा डिटेल में बताया है। आज हम थोड़ी सी फास्ट करेंगे चीज़ें, ठीक है, क्योंकि हमारे पास टाइम थोड़ा कम है और हमें प्रॉब्लम्स ज़्यादा सॉल्व करनी है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो आपको पता होगा कि जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है उसके अंदर मैंने आपको कल एक चीज़ नहीं बताई थी कि ये जो दोनों लाइन्स है इनका जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट होता है ना, ये वाला, ये इन दोनों लीनियर इक्वेशंस का सोल्यूशन होता है। क्या होता है? सोल्यूशन होता है, ठीक है। मतलब क्या है कि तुम अभी सोच रहे होंगे कि हमने दोनों लीनियर इक्वेशंस की टेबल तो बना दी, लेकिन उस टेबल का करे क्या? तो उसको टेबल को आपको ग्राफ पे प्लॉट करना है। जो टेबल में जो पॉइंट्स है ना, एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स के आपको ऐसे वाले पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स मिले होंगे, उसके हिसाब से आपको ग्राफ में प्लॉट करने हैं पॉइंट्स। और एक इक्वेशन की एक लाइन, दूसरे इक्वेशन की दूसरी लाइन, और दोनों जहाँ पे मिलती है वो आपके दोनों इक्वेशंस का सोल्यूशन है। आपको समझ में आई बात? ऐसे आपको सॉल्व करना होता है, बड़ा ही आसान सा है ये, ठीक है, इसमें कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। तो आज का पहला एग्जाम्पल से शुरुआत करते हैं। तो हमारे पास दो इक्वेशंस है, x plus y is equal to three and दूसरी वाली इक्वेशन है three x minus two y is equal to four, ठीक है। तो अब ये दोनों इक्वेशंस को हमें क्या बोला है, ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन करना है। तो आप क्या कीजिए, यहाँ पे आप ऐसा डब्बा बना लीजिए अपना, आपको ये सब तो पता ही होगा, ठीक है। इसकी एक, दो, तीन, चार, ठीक है। उसके बाद एक, दो, हो गया, डब्बा बन गया। चलो फटाफट लिख लेते हैं, x coordinate, y coordinate, x comma y, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आप एक चीज कर सकते हो, एक ट्रिक मैंने कल आपको बताई नहीं थी कि अगर आप x plus y is equal to three को अगर आप ऐसे लिखते हो y is equal to three minus x, तो ये ज़्यादा सिंपल रहेगा, यहाँ पे आपका एक स्टेप कम हो जाता है, ठीक है। तो अगर आपको ऐसे कोई भी y या x ऐसे अकेला पड़ा हुआ मिल जाए तो आप उसको एक्सचेंज कर देना और y is equal to three minus x कर देना, क्योंकि आपको एट लास्ट वही चीज़ करनी है और उसमें आपका एक स्टेप एक्स्ट्रा जाएगा चार बार, एक दो तीन और चार बार आपका एक एक स्टेप एक्स्ट्रा लगेगा, तो उससे अच्छा आप एक ही बार में कर डालो, ठीक है। तो समझ में आ गया, y is equal to three minus x ले रहे हैं, y is equal to three minus x। अब मुझे, मैंने आपको एक चीज और भी बताई थी कि जब x और y ऐसे सिंपल दोनों नंबर्स आ जाए या फिर दोनों आपके कह सकते हैं वेरिएबल्स आ जाए, तो आप कोई भी नंबर डालो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे कुछ भी लगा सकते हो, अगर यहाँ पे।
ज़ीरो आया तो यहाँ पे थ्री आने वाला है, यहाँ पे थ्री लगाया सॉरी तो यहाँ पे ज़ीरो आएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे वन लगाएँगे तो यहाँ पे टू आएगा, यहाँ पे टू लगाएँगे तो यहाँ पे वन आएगा, ठीक है। आपका हमेशा ऐसा ही मिलता है और इसे सॉल्व करना तो आपको आता ही होगा, ठीक है। अब y is equal to three minus x है तो put x is equal to zero कर दो तो हो जाएगा y is equal to three minus zero, y is equal to three. आ गया, आ गया, सही से आ गया। अगर आपको बोल दी जाए, जाए put y is equal to zero तो y is equal to three minus x, तो zero is equal to three minus x, तो माइनस एक्स हो गया three minus zero, so sorry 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 minus x हो गया ज़ीरो माइनस थ्री, तो माइनस एक्स हो गया माइनस थ्री, तो एक्स हो गया थ्री। देखिए आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ज़ीरो के साथ थ्री, थ्री के साथ ज़ीरो, देखो हर जगह अपने को करेक्ट आंसर ही मिलेगा, ठीक है, क्योंकि एक जगह पे आपने ज़ीरो डाल दिया तो दूसरी जगह पे जो हमारा आंसर है वो आपको मिलने वाला है, ठीक है। और अगर हम और भी बात करें, अगर put x is equal to one की बात करें तो क्या था, y is equal to three minus x था, correct, y is equal to three minus x था, तो y हो जाएगा थ्री माइनस वन, y हो जाएगा टू। आया कि नहीं आया? आ गया, डायरेक्ट आंसर आ गया। देखो ये सब आप ट्रिक्स याद रखो, आपको फायदा होगा। तो y हो जाएगा थ्री माइनस एक्स, तो वन हो जाएगा थ्री माइनस एक्स, तो minus x is equal to one minus three, तो माइनस एक्स माइनस टू, तो x is equal to two. तो आपको बात समझ में आई? हमेशा ऐसा वाला इक्वेशन आ गया तो ऐसे ही आंसर निकालेंगे, ठीक है। और यहाँ पे थर्ड कॉलम में बस वही चीज़ों को हमें एज कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट्स हमें डाल देना है। आपको पता होगा कि हम जो ग्राफ पे पॉइंट्स प्लॉट करते हैं उसके कोऑर्डिनेट्स हम ऐसे ब्रैकेट में कॉमा लगा के देखते हैं, करेक्ट। चलिए अब दूसरे वाले की टेबल बनाते हैं फटाफट। और मैं बता दूं ये सब मैं आर डी शर्मा ये बुक से ले रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि it is the best book for maths. सच में आप ज़रूर एक ये खरीद लीजिएगा क्योंकि आपकी प्रैक्टिस बहुत ही अच्छी होगी अगर आप ये बुक खरीदेंगे, या फिर आर एस अग्रवाल भी बहुत ही अच्छी बुक है, ओके। तो चलिए इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ आएगा x y x comma y. अगर आप सिर्फ यहाँ पे देखने के लिए आए हैं तो प्लीज़ क्लास को बंद कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे नोट्स बनाने पड़ते हैं, नोट्स नहीं बनाएँगे तो आपका फ़ायदा नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको थोड़ा सोच सोच के लिखना पड़ेगा। अगर आप x को ज़ीरो कर दे तो क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ये पूरा पार्ट ज़ीरो हो जाएगा, करेक्ट, क्योंकि थ्री ज़ीरो ज़ा ज़ीरो है कि नहीं। तो हो जाएगा minus two y is equal to four, तो y हो जाएगा फोर अपॉन टू, y हो जाएगा four upon minus two, I am so sorry, y is equal to four upon minus two, तो y is equal to minus two. तो कुछ ना कुछ आंसर तो आ ही रहा है, तो आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस टू, ओके। अगर हम y को ज़ीरो रखते हैं तो क्या हो जाएगा, Y को ज़ीरो रखेंगे तो भैया अपना आंसर नहीं आने वाला, क्योंकि y को ज़ीरो रखेंगे तो ये पूरा कट जाएगा और ये हो जाएगा three x is equal to four, तो x हो जाएगा फोर अपॉन थ्री और फोर अपॉन थ्री का आंसर अपने को पॉइंट में मिलता है, करेक्ट। तो इसलिए ये नहीं ले सकते, इसको हटा दिया जाए, हटा दो इसे, ठीक है। अगर हम x को वन ले, y को वन लेते हैं तो क्या होगा, अगर y को हम वन ले लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो हम यहाँ पे ले रहे हैं y को वन, तो ये हो जाएगा माइनस टू, ठीक है, टू वन ज़ा टू होता है तो माइनस टू ही रहेगा, ये three x minus two is equal to four, so three x is equal to four plus two, तो थ्री एक्स हो जाएगा सिक्स, तो एक्स हो जाएगा टू। यस, ये भी चलेगा, ये भी चलेगा, यहाँ पे हम रख सकते हैं, ठीक है। अगर आप इसमें स्लो है, प्रैक्टिस करते करते आपको आएगा, आप सिर्फ लीनियर इक्वेशंस की प्रैक्टिस करते जाइए, आपको ये अंदाज़ा आराम से आने लगेगा। मैंने बहुत प्रैक्टिस की है, मेरे पास सौ पेज भर गए हैं, इतनी मैंने लीनियर इक्वेशंस की लॉकडाउन के समय पे प्रैक्टिस कर ली है, और मैं जो है अच्छा खासा अपने लिए रास्ता बना रहा हूँ, आप लोग भी बना लीजिए, ठीक है। अगर हम अगर हम x की जगह पे वन रखते हैं तो क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा ये वाली जो चीज़ है ना, ये हो जाएगी थ्री वन ज़ा थ्री, तो हो जाएगा three minus two y is equal to four, तो माइनस टू वाई हो जाएगा फोर माइनस थ्री, तो माइनस टू वाई हो जाएगा सॉरी माइनस टू वाई हो जाएगा वन, तो y हो जाएगा minus one, sorry one upon minus two, और वन अपॉन माइनस टू का आंसर आपको पॉइंट्स में मिलेगा, तो इसलिए ये नहीं चलेगा, ठीक है। तो वन भी यहाँ पे नहीं चलेगा, इसे मिटा दो, ठीक है। मैं सारी कंडीशंस आपको बता रहा हूँ क्योंकि आज का ये पहला एग्जांपल है, नहीं तो फटाफट फटाफट लेते थे अपन, ओके। उसके बाद अगर टू देखें तो अगर आपने x की जगह पे टू डाल दिया तो क्या हो जाएगा, ये तो ऑलरेडी है यहाँ पे, तो आप ये नहीं लेंगे, ठीक है, बदल दो, टू की जगह y की जगह पे टू डाल दो, ठीक है। यहाँ पे माइनस टू है, टू नहीं है, तो इसलिए आप टू डाल सकते हो। तो y की जगह टू डाला तो ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, करेक्ट। तो three x minus four is equal to four, तो three x is equal to four plus four, three x is equal to eight, x is equal to eight upon three, वापस पॉइंट, तो ये भी नहीं चलेगा, ठीक है। सो यहाँ पे टू भी नहीं चलेगा, यहाँ पे थ्री लगा के तो देखो, अगर हमने इसकी जगह थ्री लगा दिया तो टू थ्री ज़ा सिक्स माइनस सिक्स, तो three x minus six is equal to four, तो three x is equal to four plus six, three x is equal to ten, तो एक्स हो जाएगा टेन अपॉन थ्री, वापस यार पॉइंट में आ रहा है वापस, ठीक है। अगर थ्री यहाँ पे लगाए तो हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो nine minus two y is equal to four, तो minus two y four minus nine, तो minus two y minus five, तो y minus five upon minus two, मतलब वापस पॉइंट में, ये भी नहीं चलेगा। अगर यहाँ पे फोर लगाते हो तो हो जाएगा Three x minus two into four, two four ज़ा एट होता है ना, या राइट। तो three x minus, minus eight is equal to four, तो थ्री एक्स हो जाएगा एट प्लस फोर, तो थ्री एक्स हो जाएगा ट्वेल्व, तो एक्स हो जाएगा हमारा ट्वेल्व अपॉन थ्री मतलब फोर, तो ये भी फोर आ जाएगा। ठीक है, तो आपको समझ में आई बात, ये हो गया हमारा, तो फोर भी कट गया। अब फाइव की बात करते हैं, अगर हम फाइव यहाँ पे लगाते हैं तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है, करेक्ट। तो थ्री एक्स मतलब थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन हो जाएगा। So fifteen minus two y is equal to four, minus two y is equal to four, minus का फिफ्टीन, तो माइनस टू वाई हो जाएगा इज इक्वल टू माइनस का इलेवन, और ये तो नहीं हो पाएगा फिर तो, ठीक है। तो ये फाइव यहाँ पे नहीं ले सकते, फाइव यहाँ पे लेके देखे तो क्या हो जाएगा, three x minus ten is equal to four, तो हो जाएगा three x is equal to four plus ten, three x is equal to fourteen, वापस नहीं हो पाएगा। सिक्स रख के देखे यहाँ पे, यहाँ पे सिक्स रख के देखे तो क्या होगा, three x minus six to the twelve, तो three x minus twelve is equal to four, तो three x is equal to four plus twelve, तो थ्री एक्स हो जाएगा सिक्सटीन, वापस नहीं आएगा। ऊपर सिक्स रखो तो सिक्स थ्री ज़ा eighteen, eighteen minus two y is equal to four, तो ये क्या हो जाएगा, minus two y is equal to four minus eighteen, minus two y minus fourteen के बराबर, तो minus two y minus fourteen है तो y is equal to seven आ जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों कंडीशंस में हमारा आंसर आ जाएगा। ये थोड़ी लंबी प्रोसेस है, इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा कि एग्जाम में ये क्वेश्चन आए तो जितना हो सके इसे अवॉइड करो। ठीक है, अगर आपके पास कोई ऑप्शन बचा ही नहीं तो कर लेना, ठीक है, फिर तो कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, तो अब देखिए हम क्या करेंगे, three x minus two y is equal to four दिया गया है, तो इसे फटाफट हम यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, इसको हम क्या करेंगे, three x minus two y is equal to four, so therefore three x is equal to four plus two y, ऐसे कर लो, एक स्टेप कम हो जाती है इससे। ठीक है, ये मैंने आपको पिछले सेशन में नहीं बताया था, नई चीज़ है, इसे पता कर लो और आपका फायदा कर लो। ठीक है, चलिए इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए थ्री एक्स, पहली बात तो हम क्या कर रहे हैं, पुट, क्या पुट किया था, पुट किया था x is equal to zero. ठीक है, तो x is equal to zero put करो, तो three into zero is equal to four plus two y, तो ये हो जाएगा zero is equal to four plus two y, तो हो जाएगा फोर को उस साइड शिफ्ट करो, minus four is equal to two y, तो two y is equal to minus four, वही चीज़ है, मैंने सिर्फ उल्टा लिख दिया है। So therefore y is equal to minus four, y is equal to minus four upon two, so y is equal to minus two. ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। सही है क्या, चेक कर लो, सही है क्या, चेक कर लो, यस सही है। दूसरे कंडीशन में हमने y is equal to one put किया है। ठीक है, तो सेकंड है put Y is equal to one. तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा यारो, यहाँ पे हो जाएगा three x is equal to four plus two y, four plus two y, तो ये हो जाएगा three x is equal to four plus two, क्योंकि टू वन सा टू ही होता है, तो ये हो जाएगा three x is equal to six, तो एक्स हो जाएगा सिक्स अपॉन थ्री, तो एक्स हो जाएगा टू। कितना आसान है। तो y वन हो गया तो x to है, सही है क्या? सही है, ठीक है। हम थर्ड में रख रहे हैं put x is equal to four, third में रख रहे हैं put x is equal to four. तो हम क्या करेंगे, तो हम करेंगे ये कि three x is equal to four plus two y, तो हो जाएगा three into four is equal to four plus two y, तो हो जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व माइनस फोर, क्योंकि फोर इस साइड शिफ्ट किया तो minus four is equal to two y, तो टू वाई हो जाएगा ट्वेल्व माइनस फोर कितना होता है, ट्वेल्व माइनस फोर होता है एट, तो y is equal to eight upon two, तो y is equal to four. समझ में आई बात? करेक्ट आया? करेक्ट आया कि नहीं आया? ठीक है, x four था तो y भी फोर आया बराबर। उसके बाद, उसके बाद हमने x is equal to six put किया था, चलो पुट करते हैं, put x is equal to six, तो क्या हो जाएगा three x is equal to क्या था, फोर प्लस टू वाई, ठीक है, फोर प्लस टू वाई, तो ये हो जाएगा थ्री सिक्स ज़ा is equal to four plus two y, तो थ्री सिक्स ज़ा एटीन होता है, तो ये हो जाएगा eighteen minus four is equal to two y, तो हो जाएगा two y is equal to fourteen, तो y हो जाएगा फोर्टीन अपॉन टू, y हो जाएगा सेवन। तो आपको बात समझ में आई, x six है, y seven है, हमारी चीज यहाँ पे सही आ रही है। सही आया कि नहीं आया? आया ना, बराबर। तो देखिए अब क्या है, पहले तो हम देख लेते हैं दोनों टेबल्स पे क्या है दिख रहा है अपने को। कुछ अगर कॉमन दिख रहा हो ना तो वही उसका सोल्यूशन होता है, ठीक है। लेकिन हमें दोनों टेबल्स पे सिर्फ टू कॉमा वन ये हमें, अ, दिख रहा है कि वो दोनों टेबल्स में कॉमन है, ठीक है। तो इसलिए इसका आंसर होने वाला है टू कॉमा वन, ठीक है। Two comma one is the solution to the given simultaneous equations. क्यों? क्योंकि इन दोनों टेबल्स में देख लो, ये टू कॉमा वन, ये टू कॉमा वन, देखो दोनों में कॉमन है, तो इसका मतलब ये एक कॉमन पॉइंट है जो दोनों लाइंस पे आएगा। इसका मतलब दोनों लाइंस यहाँ पे ही इंटरसेक्ट करने वाली है, दोनों लाइंस यहीं पे ही मिलने वाली है, तो इसलिए टू कॉमा वन जो है वो हमारा सोल्यूशन हो जाता है। I hope it is clear to all of you, ठीक है। बड़ा ही आसान सा काम है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है और थोड़ा सा अपना टाइम देना पड़ता है। आपको एक बार प्रैक्टिस हो गई कि आपको अंदाज़ा भी आ जाएगा, ठीक है, आपको जो है अंदाज़ा भी आ जाएगा। और भी एग्जाम्पल लेते हैं हम, ठीक है। आपके लिए एग्जाम्पल्स की कमी नहीं है, मैं आर डी शर्मा लेके बैठा हूँ, भर भर के दे सकता हूँ आपको मैं, ठीक है। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लेंगे, नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लेंगे x plus three y अरे यार, x plus three y is equal to six और दूसरा है two x minus three y is equal to twelve, ठीक है। ये दोनों हमें दिए हुए हैं और इनको हमें सॉल्व करना है। तो पहली बात तो आपको क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई कर लो, तो हो जाएगा x is equal to six minus three y, ठीक है। ये आपका सिंप्लीफाई हो गया। दूसरी चीज़ है, आपको टेबल बना ले ली है तो फटाफट बनाते हैं, ठीक है। टेबल बनाएंगे, चलो fast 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 fast, चलो मेरे साथ बनाओ। X Y x comma Y, okay. चलिए हमारी टेबल तो बन गई। सबसे पहले अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक ठोक दो और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो लाइक ठोको फटाफट। चलिए अब देखिए x plus three y is equal to six है, तो इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, इसके अंदर x की वैल्यू कैसी आनी चाहिए आपको जरा समझा दूं मैं। X की वैल्यू ऐसी आनी चाहिए कि इनके बीच में जो संबंध है ना सिक्स और थ्री में, ये टूटना नहीं चाहिए, ये टूटना नहीं चाहिए। क्योंकि अगर आप x की वैल्यू में एक काम करो, सुनो, एक काम करो, ऐसा मत लिखो इसे, ठीक है, ऐसा मत लिखो, आपके लिए थोड़ा सा काम आसान करके दे रहा हूँ, इसलिए थोड़ी सी पेशेंस रखो, ठीक है। आप ऐसा करो, इसे लिखो ही मत ऐसे, क्योंकि क्या है पता है क्या, सिक्स और थ्री में एक संबंध है, ये तो आपको पता ही होगा, है कि नहीं। सिक्स और थ्री में तो कुछ संबंध है कि थ्री टू ज़ा सिक्स होता है, तो एक जैसे नंबर्स है, है कि नहीं। तो एक काम करो, इसे ऐसे लिखना, इसे ऐसे लिखना कि three y, three y is equal to six plus x, ठीक है, ऐसे लिखो इसे, इसको आप ऐसे लिखो। अब देखिए यहाँ पे क्या है, अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको इसको ऐसा रखना है कि ये जो x है ना, ये x इसके साथ जब ऐड होगा तब ये थ्री से डिविजिबल होना चाहिए, ठीक है। ये क्या होना चाहिए, ये थ्री से डिविजिबल होना चाहिए। मतलब अगर आप यहाँ पे x की वैल्यू को जीरो करते हो तो सिक्स प्लस जीरो सिक्स होता है, और फिर three y is equal to six है तो y is equal to six upon three, y is equal to two आ जाएगा, करेक्ट। तो आपको x की वैल्यू ऐसी रखनी है कि आप सिक्स के साथ ऐड करोगे तो वो थ्री की टेबल में आ जाए, ठीक है। ऐसे रखो ना आप। देखिए जो मैंने फर्स्ट वाला बताया मैंने कि x की वैल्यू अगर ज़ीरो रखी तो y की वैल्यू आपकी टू आने वाली है, ठीक है। ये मैंने फटाफट से निकाल लिया। अब आप भी आगे का सोचो, अगर x की वैल्यू आप वन रखोगे तो सेवन हो जाएगा, x की वैल्यू टू रखोगे तो एट हो जाएगा। क्या सेवन और एट थ्री की टेबल में आते हैं? नहीं आते हैं, तो इसलिए आप ये सब नहीं रखोगे, आप उसके नेक्स्ट की वैल्यू लोगे, x की वैल्यू थ्री रखो तो सिक्स प्लस थ्री नाइन हो जाएगा, तो y is equal to nine upon three.
Y is equal to three हो जाएगा, ठीक है। तो x और y की वैल्यू यहाँ पे थ्री आ जाएगी। देखिए फटाफट आंसर निकाल लें हमें। अगर हम नेक्स्ट कंडीशन की बात करें, अगर हम x की जगह पर क्या रखें, x की जगह पर हम सिक्स रखें, ठीक है, तो x की जगह पर अगर हम सिक्स रखें तो सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व होता है, तो y is equal to twelve upon three, y is equal to four आ जाएगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे सिक्स, तो यहाँ पे फोर। समझ में आ रही है बात, बहुत ही आसान है। और अगर हम x की वैल्यू को नाइन रखते हैं, ठीक है, हम थ्री की टेबल फॉलो कर रहे हैं यहाँ पे, तो थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, हम x की वैल्यू नाइन रखते हैं तो नाइन प्लस सिक्स फिफ्टीन होता है, तो y की वैल्यू हो जाएगी फिफ्टीन अपॉन थ्री, y की वैल्यू हो जाएगी फाइव। तो आपको बात समझ में आ रही है, बात समझ में आ रही है। वैसे आप यहाँ पे एक पैटर्न भी ऑब्जर्व करोगे कि टू के बाद three four five, zero plus three three, three plus three six, six plus three nine, ऐसा एक पैटर्न दिखता है जो काफ़ी सारे बाकी की चीज़ों में हमें नहीं दिखता है, ठीक है। अगर आप ये वाली टेबल देखते हो तो इसके अंदर ज़ीरो थ्री वन टू, तो अगर वन के साथ टू है, टू के साथ वन है, ज़ीरो के साथ थ्री है, थ्री के साथ ज़ीरो है, तो हर एक टेबल में आपको ज़्यादातर कुछ ना कुछ पैटर्न तो दिख ही जाता है, ठीक है। तो उस पैटर्न को फॉलो करो और अपनी जो कैलकुलेशन है उसे थोड़ी सी फास्ट करो, ठीक है। आपको बात समझ में आ रही है तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। इसमें सिर्फ आप फाइनल लिख लीजिए फटाफट, zero comma two, three comma three, six comma four, nine comma five, ठीक है, ये आप लिख दीजिए। जो सेकेंड वाली इक्वेशन थी two x minus three y is equal to twelve, इसको आप लिख लीजिए two x is equal to twelve plus three y. अब देखिए यहाँ पे भी क्या है, यहाँ पे भी क्या है कि अगर आप इसको ज़ीरो डालते हो ना, इसको अगर आप ज़ीरो डालते हो तो क्या हो जाएगा, इसको ज़ीरो डालते हो तो ये पूरा गायब हो जाएगा ना, और x is equal to twelve upon two, x is equal to six आ जाएगा, ठीक है। तो आप अगर y को ज़ीरो डालते हो, मैं आपके लिए फटाफट से टेबल ड्रॉ कर रहा हूँ, आप भी मेरे साथ ये ड्रॉ कीजिए, ठीक है, ड्रॉ कीजिए, ड्रॉ कीजिए, ड्रॉ कीजिए, ड्रॉ कीजिए, ठीक है। तो अगर आप ये है, अगर आप y की वैल्यू को ज़ीरो डाल देते हो तो x की वैल्यू सिक्स आ जाती है, इतना आसान काम है। अगर आप y की वैल्यू को वन डालते हो तो x की वैल्यू क्या आएगी, फिर x की वैल्यू तो पॉइंट में आएगी, क्योंकि 12 प्लस थ्री कितना होता है, 15 होता है, 15 अपॉइंट टू तो पॉइंट में आएगा, ठीक है। फिर अगर आप y की वैल्यू टू डालोगे तो क्या हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस ट्वेल्व एटीन, और सिक्स प्लस ट्वेल्व एटीन करने के बाद x की वैल्यू आ जाएगी नाइन। तो अगर आप y की वैल्यू टू डालते हो तो x की वैल्यू नाइन आएगी। फिर उसके बाद आप टू के बाद पैटर्न को देखो यार, पैटर्न को देखो। फिर अगर y की वैल्यू फोर हो जाएगी, ठीक है, y की वैल्यू देखिए जीरो का टू हुआ है तो मैंने टू का फोर किया है, तो सिक्स का नाइन हुआ है, सिक्स प्लस थ्री नाइन होता है, तो नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। चेक करके देख लो, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व ट्वेंटी फोर होता है। X is equal to twenty four upon two, x is equal to twelve. आ गया आंसर, आ गया आंसर। समझ में आ रही है बात? तो इसी पैटर्न को फॉलो करो, फोर का सिक्स करो तो ये हो जाएगा ट्वेल्व प्लस थ्री फिफ्टीन। देखिए कितनी आसान है चीज़ें, आपको सिर्फ पैटर्न ढूंढना है और आपका काम हो जाएगा। ठीक है, आपको पैटर्न ढूंढना है और आपका काम हो जाएगा। I hope it is clear to all of you. ठीक है, इसको सॉल्व तो आप कर ही लोगे यार, सॉल्व करने में क्या जा रहा है, इतना आसान सा है। ठीक है, अब मैं आपको ग्राफ के बारे में कुछ बताता हूँ। ठीक है, अब मैं आपको थोड़ा सा ग्राफ के बारे में बताता हूँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के मन में कंफ्यूजन होता है कि ग्राफ के अंदर है ना पॉइंट्स को प्लॉट कैसे किया जाए। ठीक है, तो मैं थोड़ा सा ग्राफ के बारे में बता रहा हूँ अभी। जो बच्चों को ग्राफ के बारे में अच्छे से पता है वो सेशन को छोड़ सकते हैं, because I don't want to waste your time. ठीक है, तो देखिए हमारा ग्राफ ऐसा होता है। देखिए यहाँ पे प्रैक्टिस आपकी हो रही है, इसलिए सेशन में रहने का आपको फ़ायदा होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः। देखिए हमें ज़रूरत कितनी है पता है क्या? ज़रूरत हमें पंद्रह की है, ज़रूरत हमें पंद्रह की है, क्योंकि क्या है कि यहाँ पे फिफ्टींथ कोऑर्डिनेट आ रहा है, तो हमें इतना लंबा ग्राफ बनाना पड़ेगा यहाँ पे। यही तो इसका मेन एक्चुअली में डिसएडवांटेज है कि अगर ये क्वेश्चन आया तो आपको पंद्रह कोऑर्डिनेट्स का ग्राफ बनाना पड़ेगा। अब मैं वो वाला नहीं लेता, मैं एक सिंपल वाला लेता हूँ जो कि मेरा पाँच तक जा रहा हो। कोई, कोई ऐसा है क्या आसान सा? ये सही रहेगा देखो। ठीक है, ये वाले का ग्राफ बना देता हूँ मैं, ओके, क्योंकि ये सात तक जा रहा है। अरे ये तो और भी अच्छा है, x plus y is equal to three का बना देता हूँ। ठीक है, ठीक है, तो देखिए ये कौन सा पेज है, ये पेज नंबर नाइनटीन है। ओके, तो ठीक है, यहाँ पे हम पॉइंट्स के लिए हम ऐसे बना लेते हैं, पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। ठीक है, अब पहली बात तो आपको हमेशा याद रखनी है कि हमेशा यहाँ पे इस साइड पे जो है माइनस होता है और इस साइड पे भी माइनस होता है। ठीक है, तो जब आप लेफ्ट में या नीचे जाते हो तब माइनस आप यहाँ पे, ओहो इसका तो प्रॉब्लम ही है, यहाँ पे या यहाँ पे जाते हो तब यहाँ पे प्लस होता है। ठीक है, I hope it is clear to all of you. अब इतना भी नहीं पढ़ा होगा मतलब आप नाइन्थ स्टैंडर्ड से होके नहीं गुजरे हो। ठीक है, तो अब समझ में आ गई बात आपको कि यहाँ पे लेफ्ट और नीचे माइनस होता है, ऊपर और राइट पे प्लस होता है। ये चीज़ आपको पहली चीज़ याद रखनी है। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़, अब मैं पॉइंट्स को नाम नहीं दूंगा क्योंकि मेरे पास जगह नहीं है। ठीक है, तो इसलिए देखिए अगर आपको बोला है कौन सा पॉइंट, अगर आपको बोला है Zero comma three, zero comma three का है। इसका मतलब एक्स एक्सिस पे उसका जो कोऑर्डिनेट है वो ज़ीरो होना चाहिए और वाई कोऑर्डिनेट पे उसका जो ये है उसे वो थ्री होना चाहिए। तो अगर हम एक्स एक्सिस की बात करते हैं, एक्स एक्सिस मतलब ये वाला होता है, वाई एक्सिस मतलब ये वाला होता है। तो एक्स एक्सिस पे उसका कोऑर्डिनेट ज़ीरो होना चाहिए, तो ज़ीरो किधर होता है, यहाँ पे होता है, ठीक है। और जबकि वाई कोऑर्डिनेट पे उसका पॉजिटिव थ्री प्लस थ्री होना चाहिए, अगर कुछ भी नहीं लिखा है तो प्लस थ्री, तो इसका मतलब वो पॉइंट यहाँ पे है। आपको बात समझ में आ रही है कि वो पॉइंट कहाँ पे होगा? वो पॉइंट होगा यहाँ पे, क्योंकि x coordinate zero है, x axis पे तो उसका मेजरमेंट ज़ीरो आ रहा है और y axis पे उसका मेजरमेंट थ्री आ रहा है। पॉजिटिव थ्री है मतलब ऊपर की तरफ होगा y axis पे। तो ये हो गया हमारा ज़ीरो कॉमा थ्री फर्स्ट वाला पॉइंट। अगर हम सेकंड वाले पॉइंट की बात करते हैं तो सेकंड वाला पॉइंट था थ्री कॉमा ज़ीरो, बराबर उल्टा है उसका। अब यहाँ पे क्या है, x coordinate थ्री है और y coordinate zero है, मतलब ये यहाँ पे आएगा, क्योंकि y coordinate मतलब ज़ीरो है मतलब ये वाली लाइन, और x coordinate three है मतलब ये वाली लाइन, तो यहीं पे आएगा। समझ में आ रही है बात? तो ये हो गया हमारा थ्री कॉमा ज़ीरो। फिर उसके बाद नेक्स्ट वाला था, नेक्स्ट वाला था, देख लेते हैं एक सेकेंड, ये तो कल का आ गया। नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। नेक्स्ट था वन कॉमा टू और टू कॉमा वन। तो x से वन होना चाहिए और y से टू होना चाहिए, ठीक है। X axis पे वन से होना चाहिए और y axis पे टू से होना चाहिए। तो इनके बीच में से आप एक लाइन बना सकते हो ऐसे और ऐसे, और ये वाला जो पॉइंट है ना, ये वाला, ये है हमारा वन कॉमा टू। आपको बात समझ में आई वन कॉमा टू क्या है? ठीक है, हमने पॉइंट बना लिया। थोड़ा सा इसको यहाँ पे बनाते। गाइस मेरे पास सच्ची का ग्राफ नहीं है, नहीं तो कसम से ऐसा ऐसा सिखाता कि आप बस सोच भी नहीं सकते। और चौथा है two comma one. Two comma one कहाँ पे आएगा? वाई एक्सिस पे टू चाहिए, एक्स एक्सिस पे हमें, सॉरी एक्स एक्सिस पे टू चाहिए, वाई एक्सिस पे वन चाहिए। तो इसका मतलब इनके बीच में अगर आप लाइन बनाते हो, इनके बीच में अगर आप लाइन बनाते हो तो आपको ये पॉइंट यहाँ पे मिलने वाला है, ठीक है। और अब आपको क्या करना है, इन चारों पॉइंट्स को ज्वाइन कर देना है, बस आपका काम हो गया खत्म, आपकी लाइन बन चुकी है, ठीक है। और इसको आप लेबल कर देना, क्या लेबल कर देना, इसका लेबल था, इसका लेबल था x plus y is equal to, नहीं रुको, इसका लेबल था just a second, x plus y is equal to three.
ठीक है, तो जब आपकी लाइन होगी x plus y is equal to three, तो आपको कुछ ऐसी लाइन मिल सकती है। तो आपको बात समझ में आई कैसे बनाते हैं हम ग्राफ को। अगर आपने ये और ये वाली जो लाइंस थी, ये व-, ये वाली जो लाइंस थी, ये नहीं बनाई तो इट इज़ वेरी गुड। आप ऐसा मत बनाइएगा क्योंकि आपके पास ग्राफ होगा। मेरे पास ग्राफ नहीं है इसलिए मुझे ये सब बनानी पड़ रही है, लेकिन ग्राफ पे तो आपको सीधे सीधे दिख रहा होता है, ठीक है। तो इसलिए ये वाली लाइन्स आप बनाइएगा मत, ठीक है। मैंने यहाँ पे सिर्फ आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बनाई है। तो I hope it is clear to all of you, ठीक है। ऐसे ही आप कई सारी लाइंस बना सकते हैं आराम से एकदम, आपको क्योंकि कोऑर्डिनेट्स मिल चुके हैं पॉइंट्स के, राइट। और जहाँ पे आपका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा, दूसरी लाइन इससे इंटरसेक्ट होगी, वो वाला पॉइंट जो है वो आपका सोल्यूशन होगा। तो आई होप आज के सेशन में आपने कुछ अच्छा सीखा होगा। प्लीज़ लाइक करना सेशन को दोस्तों, लाइक ठोको, हमारा तो नारा है कि लाइक ठोको, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना क्योंकि उनको भी इसके बारे में पता चलना चाहिए। एंड सब्सक्राइब अगर ना किया हो तो आप पाप कर रहे हो, you are doing a sin. फटाफट सब्सक्राइब करो, ठीक है। So thank you so much दोस्तों for watching this video. I am Sanket Maniyar at the Study Shack channel. कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट सेक्शन में डालो। And thank you so much for watching this session. Bye bye.